रोज बोले जाने वाले अंग्रेजी शब्द, ऐसे शब्द इसकी प्रैक्टिस करेंगे हम लोग जिसके मदद से हम लोग अंग्रेजी बोल सकते हैं, क्योंकि अंग्रेजी बोलते हैं वाक्यों से, वाक्यों में होते हैं शब्द, तो शब्दों को बढ़ाना, उनका स्टॉक जो है फुल रखना जरूरी है। तो चलिए शब्दों की प्रैक्टिस शुरू करते हैं। अगर आप किसी वाक्य में इस्तेमाल कर रहे हैं के लिए, जैसे बोलते हैं ना ये मेरे लिए है, उसके लिए है, तो आप इस्तेमाल करेंगे शब्द फॉर का, एफ ओ आर फॉर। साथ यानी कि विथ, साथ यानी विथ। में यानी इन, जैसे बोलते हैं ना पैकेट में, इन द पैकेट, पैकेट में, इन द पैकेट। था इस्तेमाल करेंगे वॉज का, लेकिन ध्यान रखेंगे कि वॉज का इस्तेमाल का जो रूल है उसको फॉलो करेंगे। रूल क्या है? वॉज का इस्तेमाल आप आई, ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ ही करेंगे। ओके। थे, वर शब्द का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? वर। लेकिन इस्तेमाल किसके साथ होगा भाई? ये इस्तेमाल हो जाएगा आपका यू, वी और दे के साथ, तो ही आप वर का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, चलिए। हैं, अगर किसी वाक्य को आप, किसी वाक्य में आप कह रहे हैं हैं, तो आप आर शब्द का इस्तेमाल करेंगे उसी की अंग्रेजी में। किसका इस्तेमाल करेंगे? आर शब्द का इस्तेमाल करेंगे। वह, वह अगर आप कह रहे हैं तो आप दैट शब्द का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? दैट का। द्वारा, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? द्वारा। इस्तेमाल करेंगे बाई, जैसे कहते हैं ना बस द्वारा जा रहे हैं, ट्रेन द्वारा जा रहे हैं, ऐसे आम बोलचाल में तो से का इस्तेमाल करते हैं, ट्रेन से जा रहे हैं, बस से जा रहे हैं। पर माध्यम जो है उसके लिए द्वारा, हिंदी में जो शब्द है द्वारा, इसका इस्तेमाल किया जाता है। हम लोग आम बोलचाल में हमने इसको ऐसा बना लिया है कि बस से जा रहे हैं, ट्रेन से जा रहे हैं, है ना। वहां पर आप इस्तेमाल करेंगे शब्द बाई का। किसका इस्तेमाल करेंगे? बी वाई, बाई का इस्तेमाल करेंगे। कुछ इस्तेमाल करेंगे सम, क्या इस्तेमाल करेंगे? सम। पर इस्तेमाल करेंगे एट का। किसका इस्तेमाल करेंगे? एट। होना, होना इस्तेमाल होगा बी, बी ई बी का इस्तेमाल करेंगे। पर इस्तेमाल करेंगे ऑन का, जैसे मेज पर, ऑन द टेबल, मेज पर ऑन द टेबल। आओ कहते हैं ना, आओ कहेंगे कम। देखिए कई बार क्या होता है ना, जस्ट एक शब्द के माध्यम से आप अंग्रेजी में कम्युनिकेट कर पाते हैं, अंग्रेजी में वार्तालाप कर पाते हैं एक तरीके से, है ना। जैसे अगर किसी को बुलाना है कहेंगे कम, आओ, कहेंगे ना आओ आओ, ऐसे कहते हैं ना आओ, कहेंगे कम।
जाओ कहेंगे गो, जाओ यानी कि गो। या इस्तेमाल करेंगे शब्द और का। ये दो चीजों के बीच में जब आपको चॉइस करनी हो, ये या वो, उस या के जगह पर और का इस्तेमाल होगा। उसके बाद टू इस्तेमाल होगा शब्द से का। किसका इस्तेमाल होगा? से का। जैसे मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार, मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार। का इस्तेमाल करेंगे शब्द ऑफ का, ओ एफ ऑफ इस्तेमाल होगा। से इस्तेमाल करेंगे शब्द फ्रॉम का। किसका इस्तेमाल करेंगे? फ्रॉम का इस्तेमाल करेंगे। Hey everyone, welcome to Be Banker spoken English class. मैं हूं प्रीति मैम और फिर स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की क्लास है जबरदस्त वाली अंग्रेजी की प्रैक्टिस वाली। भाई अंग्रेजी तो सीख लेते हैं पर समस्या सबसे ज्यादा जो है ना वो प्रैक्टिस करने के समय पर आ जाती है। क्या आपके साथ भी यही दिक्कत होती है? तो भाई आप सही जगह पर हैं, प्रैक्टिस वाली क्लास चल रही है तो जरूर से प्रैक्टिस करें इस क्लास में। मैं बोल रही हूं, आप सुन करके प्रैक्टिस कर रहे हैं। बेहतर तो ये होगा कि मैं बोलूं उसके बाद आप भी रिपीट करें इसको, ताकि आपकी प्रैक्टिस जो है उस पर मोहर लग जाए, बिल्कुल सही तरीके से, है ना, पावर पैक वाली प्रैक्टिस हो जाए। तो पहली बार अगर इस चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप रोज यहाँ पर आ पाएं और मैं जब भी प्रैक्टिस कराऊं आप अपनी अटेंडेंस जो है यहाँ पर लगा पाएं, यानी कि प्रैक्टिस करने आप भी यहाँ पर आ पाएं। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। है किसी भी वाक्य में अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो शब्द है का, तो इज का इस्तेमाल करेंगे। पास है, कहते हैं ना पास है, कहेंगे हैव। क्या इस्तेमाल करेंगे? हैव का इस्तेमाल होगा। पास है, हैज का इस्तेमाल होगा। समस्या आ गई है ना कि दो शब्द क्यों है भाई, पास है दोनों का मतलब है, तो बता दूं पास है के जगह पर आप हैव का इस्तेमाल करेंगे जब आप वाक्य में आई, यू, वी और दे का इस्तेमाल कर रहे हैं। पास है के जगह पर आप हैज का इस्तेमाल करेंगे जब आप वाक्य में ही, शी, इट या कोई भी नाम इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, अगला है पास था, हैड शब्द का इस्तेमाल हो जाएगा। पास था के लिए एक ही शब्द है हैड, है ना। आप, यू, आप, तुम, तू, यू शब्द का इस्तेमाल करेंगे। जैसा इस्तेमाल करेंगे एज का, किसका इस्तेमाल करेंगे? एज का इस्तेमाल करेंगे। करता हूं, क्या कहते हैं? करता हूं यानी कि डू, करता हूं यानी डू। करता है, करता है, डज का इस्तेमाल करेंगे। समझते हैं, डू का इस्तेमाल आई, यू, वी और दे के साथ होगा। डज का इस्तेमाल ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ होगा। किया कहते हैं ना, किया इस्तेमाल होगा डिड का। किसका इस्तेमाल कर लेंगे? इस्तेमाल कर लेंगे डिड का। सकता है इस्तेमाल करेंगे कैन का। और याद रखिएगा ये जो है क्षमता यानी कि आपकी एबिलिटी यानी कि आपकी समर्थता दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है ये शब्द। मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर सकती हूँ, वो ये कर सकते हैं, तो इन सारे जगहों पर कैन का इस्तेमाल करेंगे। अगर वाक्य में इस्तेमाल कर रहे हो गा, गे, गी सबसे लास्ट में, तो वाक्य में विल का इस्तेमाल जरूर होगा। किसका इस्तेमाल होगा? विल का इस्तेमाल जरूर होगा। अगर वाक्य में होगा इस्तेमाल हो रहा है, जैसे ये होगा, वो होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, तो विल बी का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? विल बी का इस्तेमाल करेंगे। पास होगा अगर इस्तेमाल हो रहा है तो विल हैव का इस्तेमाल होगा। किसका इस्तेमाल होगा? विल हैव का इस्तेमाल होगा। सका सकी अगर ये इस्तेमाल हो रहा है तो कुड का इस्तेमाल होगा। वाक्य में मैं कर सका, मैं जा सका, मैं ये खा सकी, इस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुड का इस्तेमाल करेंगे। दो बार कोई चीज अगर दो बार आप कर रहे हो, बोल रहे हो, सुन रहे हो, तो ट्वाइस शब्द का इस्तेमाल करेंगे। देखिए नया शब्द है, हो सकता है आपको लगे कि पता नहीं कौन सा शब्द है, मैं बता दूं इसके उच्चारण सबसे पहले समझ लीजिए। Twice, T W I C E पढ़ते हैं इसको ट्वाइस, इसका मतलब होता है दो बार। क्या मतलब होता है? दो बार। कहीं और, एल्सवेयर, कहीं और, एल्सवेयर। अधिक इस्तेमाल करेंगे मोर, मुझे ज्यादा चाहिए, मुझे अधिक चाहिए, आई वांट मोर। मुझे कम चाहिए, मुझे थोड़ा चाहिए, आई वांट लेस। क्या? आई वांट लेस. बड़ा इस्तेमाल करेंगे बिग शब्द का। किसका इस्तेमाल करेंगे? मतलब शब्द ही है बिग, है ना। बिग बड़ा जब कहना हो कि ये बड़ा है तो दिस इज बिग. छोटा है स्मॉल, क्या है? छोटा है स्मॉल। हमेशा ऑलवेज का इस्तेमाल होगा, हमेशा ऑलवेज। वैसे भी इस्तेमाल होगा एनीवेज। क्या इस्तेमाल होगा? एनीवे। कहीं भी, कहीं भी एनीवेयर, कहीं भी एनीवेयर। इसीलिए देयरफॉर, इसीलिए देयरफॉर। कभी कभी कहते हैं ना, कभी कभी, सम टाइम, कभी कभी इस्तेमाल करेंगे सम टाइम। चाहना, कोई चीज अगर आप चाह रहे हैं, चाहना, वांट का इस्तेमाल होगा। किसका इस्तेमाल होगा? इस्तेमाल होगा वांट का। तक, इस्तेमाल करेंगे आप जब किसी जगह की बात करेंगे, लेकिन टी डबल ओ टू का मतलब होता है भी। क्या मतलब होता है? भी, ठीक है। क्या इस्तेमाल करेंगे शब्द? टी डबल ओ का इस्तेमाल जो है वो भी के तौर पर होता है। सॉ यानी कि देखा, कहा यानी कि सेड, नया यानी न्यू, एक इस्तेमाल करेंगे वन, एक इस्तेमाल क्या करेंगे? वन। अगर इस्तेमाल करेंगे इफ का, किसका इस्तेमाल करेंगे? इफ। और इस्तेमाल करेंगे एंड। में यानी कि इनटू, पर यानी कि ऑन टू। इनटू का इस्तेमाल करेंगे जब किसी चीज के अंदर की बात हो रही हो, है ना, और उसके ऊपर की सतह की बात हो रही हो तो ऑन टू का इस्तेमाल करेंगे। प्रत्येक यानी कि एवरी, अन्य यानी कि अदर, बहुत यानी कि वेरी। किसका इस्तेमाल हो रहा है? वेरी शब्द का इस्तेमाल हो रहा है। बहुत यानी कि वेरी। सुना यानी कि हर्ड। केवल इस्तेमाल करेंगे ओनली का, जब आप किसी एक पर्टिकुलर चीज की बात कर रहे हो, ओनली। फिर यानी कि देन, फिर यानी देन. हर एक यानी कि ईच, हर या हर एक इस्तेमाल करेंगे ईच का। प्रकार या तरह इस्तेमाल करेंगे काइंड का, किसका इस्तेमाल करेंगे? काइंड का। जरूर इस्तेमाल करेंगे मस्ट का, किसका इस्तेमाल करेंगे? मस्ट। ऐसा इस्तेमाल करेंगे सच, क्या इस्तेमाल करेंगे? सच। परिवर्तन, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? परिवर्तन यानी कि चेंज, परिवर्तन यानी कि चेंज। चला गया, चला गया वेंट, क्या हो गया? चला गया यानी कि वेंट। नीड यानी कि जरूरत, जरूरत जब भी कह रहे हो तो उसका जब आप कन्वर्ट करेंगे उसको तो इस्तेमाल करेंगे शब्द नीड का। कोशिश यानी कि ट्राई, कोशिश मतलब ट्राई। पास यानी कि नियर, पास मतलब नियर। भाग या हिस्सा इस्तेमाल करेंगे शब्द पार्ट का, किसका इस्तेमाल करेंगे? पार्ट का। प्राप्त यानी कि मिल गया या प्राप्त हुआ, गॉट, क्या इस्तेमाल करेंगे? गॉट। भूला या भूल गया, भूला या भूल गया इस्तेमाल करेंगे फॉरगॉट, किसका इस्तेमाल करेंगे? फॉरगॉट। चाहिए, कहते हैं ना कोई चीज चाहिए, इस्तेमाल करेंगे शब्द शुड का, किसका इस्तेमाल हो जाएगा? शुड शब्द का इस्तेमाल होगा।
नीचे यानी कि डाउन, नीचे यानी डाउन। पहला कहते हैं ना, पहला यानी कि फर्स्ट, पहला यानी कि फर्स्ट। जगह कहते हैं ना, जगह है, प्लेस, जगह यानी कि प्लेस। एक यानी कि अ, एक उच्चारण होगा इसका अ, ठीक है। एक, एन का इस्तेमाल भी होता है, लेकिन कब? जब वॉवल शब्द के साथ शुरुआत हो रही हो या उच्चारण उसका वैसा साउंड कर रहा हो वाक्य में, तो एन का इस्तेमाल करेंगे। के बारे में अबाउट, के बारे में अबाउट। आर है शब्द का इस्तेमाल अगर हो रहा हो वाक्य में तो आर का इस्तेमाल होगा। ता आ रहा है, अगर कह रहे हैं मैं का वो काम करता आ रहा है, तो बीन जरूर होगा जब आप वाक्य को कन्वर्ट करेंगे। खोजो फाइंड, खोजो यानी कि फाइंड। दिया या दे दिया गेव, दिया यानी कि गेव। अभी अभी, अभी जस्ट तुरंत, जस्ट का इस्तेमाल होगा, अभी अभी तुरंत, जस्ट शब्द का इस्तेमाल होगा। जानना, अगला शब्द है जानना यानी कि नो, के एन ओ डब्ल्यू इस्तेमाल होगा, नो। बढ़ते हैं आगे, पसंद यानी कि लाइक, पसंद यानी कि लाइक। लंबा लॉन्ग, लंबा मतलब लॉन्ग। बनाया यानी कि मेड, बनाया मतलब मेड। बहुत यानी कि मैनी, बहुत यानी मैनी। ऊपर ओवर, ऊपर ओवर। के ऊपर, अगला है के ऊपर अबव। देखिए समझिए, अबव जब भी आप कर रहे हैं तो अपने हेड का जो सरफेस है उसके ऊपर की बात कर रहे हैं। जैसे फैन की बात करेंगे तो वो आपके हेड के अबव में है, क्या है? अबव में है, ठीक है। ये इस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है। सरफेस के ऊपर की बात जब हो रही हो तब अबव का इस्तेमाल होता है। पास यानी कि नियर, पास मने नियर, दू पास हो गया, अच्छा दूर होगा तो हो जाएगा फार। क्या रहेगा? पास यानी कि नियर, दूर होगा तो फार शब्द का इस्तेमाल होगा। रेस्ट का मतलब होता है आराम, क्या मतलब होता है? आराम करना इसका मतलब होता है। देखा, देखा यानी कि सौ, देखा मतलब सौ। अप मतलब ऊपर, अप मतलब ऊपर। इस्तेमाल यानी कि यूज, इस्तेमाल यानी कि यूज।
बहुत यानी कि वेरी, बहुत यानी कि वेरी, क्या इस्तेमाल हो रहा है? वेरी यानी कि, मैं बता देती हूँ यहाँ पर लिख करके, ठीक है, ये हो गया बहुत। चल, यूज का होता है इस्तेमाल, ठीक है, यूज का क्या होगा? इस्तेमाल। अप मतलब ऊपर, क्या अप मतलब ऊपर हो जाएगा, राइट। अच्छा, लार्ज यानी कि बड़ा, लार्ज मतलब बड़ा। लास्ट यानी कि अंतिम। भूमि यानी कि लैंड। गोद यानी कि लैप, कहते हैं लैपटॉप कहते हैं। लैपटॉप को क्या करते हैं? गोद में रख के काम करते हैं कंप्यूटर पे, है ना। लैपटॉप एक ऐसा कंप्यूटर है जिसको गोद पे रख के काम करते हैं। तो लैपटॉप, लैप का मतलब गोद। भूमि यानी कि लैंड, अंतिम यानी कि लास्ट, और बड़ा यानी कि लार्ज। विशालकाय चीज की बात होती है, कहते हैं लार्ज है, क्या है? लार्ज, राइट। तो चलिए भाई, ये थी आपकी प्रैक्टिस क्लास। मैंने आपको पढ़ाया, मैंने आपको बताया, प्रैक्टिस करवाई और शब्दों के साथ लिख भी दिया उसका अर्थ क्या होता है। तो कैसी लगी क्लास कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी है, क्लास को लाइक करना है, क्लास को शेयर करना है, शेयर करिए क्लास को, क्योंकि ये क्लासेस जो मैं करा रही हूँ बहुत आसान क्लासेस हैं, है ना, आसान, बिल्कुल आसान क्लासेस है। कुछ आपको तो मेहनत कुछ खास करनी नहीं है, आपको सुन करके प्रैक्टिस करना है, मतलब सुनते सुनते अंग्रेजी सीख जाएंगे। बताइए, इससे आसान कोई चीज़ हो सकती है क्या? तो सुनना है बस। तो क्लास को शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी लोग इसको सुन सकें और अंग्रेजी की प्रैक्टिस कर सकें, अंग्रेजी के शब्द सीख सकें, अंग्रेजी बोल सकें। क्लास अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और कमेंट करके तो मुझे ज़रूर बताइए कि क्लास कैसी लगी। चलिए, टेलीग्राम पर ज़रूर आ जाइएगा, ज़रूर से, वहाँ पर आपको टेंसेस की जो है ई बुक वहाँ पर अवेलेबल है, तो आप वहाँ पर बात कर सकते हैं कि आप कैसे इस ई बुक को ले सकते हैं। बेसिक प्लस स्पोकेन इंग्लिश की कोर्स और इसकी ई बुक, इसके लिए भी टेलीग्राम पर बात कर सकते हैं। मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स और इसकी ई बुक के लिए भी टेलीग्राम पर आपको बात करनी होगी। टेलीग्राम पर आना है, इस लिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं आने के लिए, इस नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों ही सूरतों में आप टेलीग्राम की इस, इस तरीके का पेज आपको मिलेगा, उसमें आप पहुंचेंगे, वहां पर ज्वाइन का बटन मिलेगा जिसको आप टच करेंगे तो आप ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। और ज्वाइन हो गए, आपको B banker education solution join करना है, जहां पर अट्ठारह हजार से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, मतलब 18.9 के हिसाब से सब्सक्राइबर है, वहाँ पर आपको ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पर आप अगर हमारी कोई कोर्स करना चाहते हैं, जैसे कि प्रीमियम स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स है या फिर रीडिंग का कोर्स है, बेसिक रीडिंग का कोर्स है, इन सब के बारे में जानकारी आप वहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं कि आप ये कोर्स को कैसे कर सकते हैं। और वहाँ पर जानकारी प्राप्त करके आप ये ज़रूर पूछ लीजिएगा कि अगली बैच जो है ये दोनों ही कोर्सेज की कब शुरू हो रही है, ताकि आप आराम से एडमिशन ले सकें, है ना।
चलिए आप पहुंचिए टेलीग्राम पर, क्लास को ज़रूर सुनिएगा, प्रैक्टिस करवा रही हूँ बढ़िया तरीके से, खुद भी करिए, दूसरों से भी करवाइए। और दूसरों को करवाएंगे तो जानते हैं क्या होता है कि आपको ना एक मतलब व्यक्ति मिल जाएगा जिससे आप अंग्रेजी में बातचीत कर सकते हैं, और बातचीत के माध्यम से आप अंग्रेजी अपनी सुधार सकते हैं, सामने वाले की भी सुधार सकते हैं। तो क्लासेस को शेयर करें, दूसरों को भी सिखाएं ताकि वो भी सीखें, आप भी सीखें और दोनों अंग्रेजी में बात कर सकें। मैं आपसे मिलती हूँ आपकी अगली क्लास में। Till then, thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker Spoken English.